Namaskar dosto, स्वागत है आपका Medical Jankari में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे दोस्तों आयुर्वेदिक दवाई m2 tone के बारे में। ये आपको सिरप के रूप में, टैबलेट के रूप में और m2 tone fort में मिल जाता है। इजी टू यूज़ हो जाता है दोस्तों, आपको मेडिकल्स में और ऑनलाइन साइट पे आसानी से उपलब्ध हो जाता है। इसको मैन्युफैक्चरिंग करता है चरक फार्मा, जो कि एक आयुर्वेदिक दवाई है। लगभग डेढ़ सौ से दो सौ रुपये के अराउंड में आपको ये मेडिसिन मिल जाती है, जो महिलाओं के लिए एक टॉनिक का काम करता है। दोस्तों आज के इस वीडियो में पूरी जानकारी आपको इसी सिरप के बारे में हम देने वाले हैं। m2 tone करता क्या है, इसके benefits क्या हैं, इसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या हैं, डोजेस क्या है और कब तक आपको इसका यूज़ करना चाहिए और कैसे इसका यूज़ किया जाता है। वीडियो में दोस्तों अगर बने रहेगा, इसीलिए हम कहते हैं ताकि आपको लास्ट तक वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए। इससे आपको जानकारी अच्छे से समझ में आ जाएगी और आप हमें वही कमेंट नहीं करेंगे जो हम ऑलरेडी वीडियो में बता रखे होते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी हम नई वीडियो अपलोड करें उसका सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा और आपसे कोई भी हेल्थ रिलेटेड वीडियो मिस नहीं हो पाएगी। दोस्तों m2 tone syrup आपको मेडिकल्स में आसानी से उपलब्ध हो जाएगा। चरक फार्मा का एक आयुर्वेदिक टॉनिक है। बात करते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में, तो इसमें आपको मिलता है अशोका और अश्वगंधा, जटामांसी, शतावरी और भी इसमें सारे इंग्रेडिएंट्स होते हैं, लेकिन चार इंग्रेडिएंट बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होते हैं। अशोका की बात करते हैं तो दोस्तों ये महिलाओं के लिए जैसे हार्मोनल इम्बैलेंस को बनाए रखने या संतुलित करने में बहुत ज़्यादा मददगार साबित होता है। यानी अगर किसी फीमेल्स के मासिक धर्म या फिर गुप्त जो भी प्रॉब्लम्स हो जाती है उसको सॉल्व करने में बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है। जैसे पीरियड्स वगैरह बहुत डिले होते हैं, आगे पीछे हो जाते हैं, तो उसको भी सही करने में मदद करता है। और अश्वगंधा भी यही काम है दोस्तों। अश्वगंधा के लोग कई लोग ये यूज़ करते हैं कि मोटा होने के लिए या फिर कोई भी यौन प्रतिक्रिया करने के लिए, लेकिन इसके और भी कई benefits निकल के आते हैं, जैसे कि आप इस वीडियो में देख रहे होंगे या फिर इस टॉनिक में होते हैं। अश्वगंधा आपको लगभग आयुर्वेदिक के हर प्रोडक्ट में देखने को मिल जाता है। इसका एक बेनिफिट नहीं होता है, कई प्रकार के इसके यूजेस देखने को मिल जाते हैं। बात करते हैं m2 tone के benefits के बारे में, यूजेस के बारे में, तो हार्मोनल इम्बैलेंस को संतुलित करता है। यानी कि अगर किसी के पीरियड सही टाइम से नहीं हो रहे हैं, मासिक धर्म वगैरह सही टाइम से नहीं हो रहा है, पीओएस की प्रॉब्लम्स है, पीरियड्स में पेन होता है, ऐंठन हो जाती है, गर्भाशय के ऐंठन में भी उपयोग कर सकते हैं। लिक्यूरा डिजीज़ हो जाती है जिसको श्वेत प्रदर या फिर वाइट डिस्चार्जिंग प्रॉब्लम्स जिसको कहते हैं, उसमें भी वो m2 tone syrup का यूज़ करवाया जाता है। एनो ओव्यूलेशन में यूज़ हो सकता है, जैसे कि किसी फीमेल्स के अंडाशय से जो होता है, इस केस में अंडाशय से अंडे नहीं बनते हैं, इसलिए m2 tone का यूज़ करवाया जाता है। पीरियड्स को नॉर्मल केस रखना है, जैसे कि अट्ठाईस दिन इक्कीस दिन का सर्कल साइज होता है इनका, वो सही करने में मददगार साबित होता है। या फिर अगर कोई किसी बच्चा का किसी का कंसीव नहीं हो रहा है, प्रेगनेंसी नहीं हो रही है, तो भी इसका यूज़ करवाया जाता है। गर्भाशय के ऐंठन वगैरह में भी इसका benefits बहुत अच्छा देखने को मिलता है। ऐसे ही इसके कई और भी benefits देखने को मिलते हैं। ये मैंने आपको बताए हैं मेन मेन benefits जो फीमेल्स के लिए ज़रूर में यूज़ करवाया जाता है। डोजेस की बात करते हैं तो दोस्तों दो दो चम्मच सुबह शाम आपको इसको खाना खाने के बाद लेना होता है पानी के साथ। तीन महीने तक दोस्तों इसको यूज़ करना है। अगर कोई करता भी है, अगर तीन महीने से ऊपर यूज़ करना चाहते हैं तो इसके बारे में डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर कर लीजिएगा। आगे करने यूज़ करने के लिए डॉक्टर के बिना इसका सेवन ना करिएगा। हालांकि ये आयुर्वेदिक दवाई है, नुकसान तो नहीं होगा, लेकिन कुछ साइड इफ़ेक्ट्स आपको देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि दस्त होना, वेट गेन होना, उल्टी मितली जो सामान्य तौर पर देखने को मिल ही जाती है। वेट गेन इसलिए कह रहे हैं दोस्तों क्योंकि अश्वगंधा है इसमें, जो कि एक वेट गेनर भी होता है दोस्तों। इसकी वजह से हो सकता है कि उसमें वेट गेन हो जाए, भूख को बढ़ जाए, तो इसके खाना पीना ज़्यादा हो जाए, तो इसलिए वेट गेन भी इससे हो सकता है। दस्त इसलिए हो सकता है क्योंकि ओवरडोज लेने पे थोड़ा बहुत मोशन वगैरह ज़्यादा देखने को मिल सकता है। प्रिकॉशन की बात करते हैं तो दोस्तों इसके साथ कोई भी मिल्क प्रोडक्ट यूज़ नहीं करना चाहिए। मेडिसिन्स अगर कोई भी ले रहे हैं पहले से तो उसके बारे में डॉक्टर को जानकारी ज़रूर दीजिएगा। बिना डॉक्टर के सहायता के इसका यूज़ ना करें अगर कुछ भी आप मेडिसिन्स का सेवन करते हैं। पेशेंट को अगर डायबिटीज़ है, थायराइड है या फिर कुछ भी ऐसी कुछ प्रॉब्लम्स हैं तो उसको यूज़ करने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श ज़रूर लेना चाहिए। प्रेगनेंसी कंसीव के चक्कर में है या फिर ले रखी है, प्रेगनेंसी ऑलरेडी पहले से ही है, तो भी इसका यूज़ नहीं करना चाहिए जब तक आपको डॉक्टर सलाह ना दे। तो ये था कुछ दोस्तों m2 tone के बारे में पूरी जानकारी। इसको परचेज़ करने के लिए मैंने लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप वहां से जाके इसको परचेज़ कर सकते हैं अगर ऐसी कुछ प्रॉब्लम्स आपको देखने को मिल जाती है तो। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। कुछ पर्सनल क्वेश्चन करना चाहते हैं तो आप हमें इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे फॉलो करके अपने क्वेश्चन हमसे पूछ सकते हैं, या फिर कुछ मिस हो गया तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। तो मिलते हैं नए वीडियो के साथ। Okay bye, tata and thank you for watching.